गुर आफ्टिनून ने हूँ आपकी फैमिली गुरू जैमदान सावन पर कितनी सारी चीजें और हो सकती हैं आप में सोचा भी नहीं होगा यही सारी नई-नई चीजें आपको बताने मैं रोज आती हूँ पर यह बातें सुनने से नहीं करने से बात बनेगी आज क्या-क्या करना हैं आपको यह देखिए सावन में शिव शंकर को बेल पत्र से करें प्रसंद बेल पत्र से पूजा की सबसे खास विधी आपके काम नहीं बन रहे या बनते वे काम रुक रहे हैं जानेंगे दिन को बहतर बराने वाला अचूप तोटका आपका समय खराच चल रहा हैं बताओंगी घर में घरी कहां कैसे रखने से बदलेगा समय घरेलू नुस्खों से बनिए नाच्रली खूबसूरत अपनी ही राशी के इसाब से अपने कल को जानिए बदलिए अगर आपका कोई काम बनने वाला हो 99% हो जाए फिर अचानक रुख जाए किसी से आप बात डिसकस कर ले वो कामी ना हो आप ही के काम क्यों रुखते हैं कोई बात नहीं अब इसको दूर करने का हल भी तो मैं ही बताऊंगी आपको बताऊंगी कैसे बनेंगे आपके रुकेवे काम पर इससे पहले भगवान शिव और बेल पत्र की बात करते हैं क्यों ऐसा कहा जाता है कि बेल पत्र भगवान शिव को अर्पित किये जाएं तो वो खुश होते हैं आपको बताती हूं क्यों जो इंसान एक, तीन या पांच की नंबर वाला भगवान शिव को बेल पत्र चड़ाता है वो भवसागर, भवसागर मतलब यह नहीं कि दुनिया के पार, भवसागर मतलब कि आप अपने emotional problems के पार चले जाते हैं अखंडित, यानि कि बिना कटा फटा बेल पत्र, शिवजी को चड़ाने से इंसान शिव लोग को प्रात होता है शिव लोग का मतलब यह नहीं कि आप गए और मोक्ष प्रात होके हैं, शिव लोग का मतलब यह हैं कि आप divinity, blessing की छतर चाया में रहते हैं जो बिल्व का पेड होता है, उसको देखने से, उसको टच करने से, उसको प्रिणाम करने से आपके पाद दूर होते हैं बेसिकली आप जब एक positive tree के पास जाते हैं, एक positive ayurvedic tree के पास जाते हैं तो आप अपने उसकी air के थूरू बहुत जादा अपने अंदर के किटानों, अपने अंदर के bacteria negativity नश्ट करते हैं तो यह जो शास्त्रों में बाते लिखी गई, यह बड़ी scientific तरीके से लिखी गई, पर इसको समझा कुछ और तरीके से क्या बेल पत्र में त्री leaves जुड़ी होती हैं, यह सब को यह signify करती हैं कि शिव, त्री नेत्र, त्रिशून, शिव के माथे पे त्रिपुन्ट, यानि कि त्रिगुन, शिव को त्रिगुन भी कहा गया जब आप अपने अंदर के तीनों गुन, आप अपने अंदर के आलस, अपने अंदर के action और अपने अंदर की divinity को balance कर लेते हैं, तो आप भी देवता स्वरूप हो जाते हैं बेल पत्र के बारे में जानते हैं कुछ और जरूरी बात हैं, कि 6 महीने तक 20 नहीं होता, जी ये पानी से दोकर दुबारा यूज कर सकते हैं शिवजी को आपट किये वे इसका जानते हैं कुछ और जरूरी बात है कि छे महीने तक बासी नहीं होता जी ये पानी से दोकर दुबारा यूज कर सकते हैं शिवजी को आपित किये वे इसका जो चिकना भाग होता है वो शिवलिंग के उपर रखना होता है बिल पत्र पर सफेज चक्र जैसा चिन नहीं होना चाहिए अगर बिल पत्र ना मिले तो उसकी जगा पर चांदी का एक बिल पत्र भी आप चड़ा सकते हैं समय हो गया है आपका कल बदलने का आपको बताती हूँ क्या करें आप अपनी राशी के हिसाब से पर उससे पहले जानते हैं कि क्या करना है आपको अगर आपका काम रुक जाता है बनता ही नहीं अगर आप संडे को किसी जरूरी काम से जा रहे हैं और वो अटका हुआ काम है तो पान का एक पत्ता अपने साथ ले कर जाएं काम बन जाएगा अगर आप मंडे को किसी जरूरी काम से जा रहे हैं जो लंबा लुक रुकावा काम है तो शीशे में अपना चेहरा देख कर जाएं आपका काम बनेगा Tuesday को अगर काम पे जा रहे हैं और important काम है तो मिठाई खा कर जाएं मंगल स्ट्रॉंग होगा आप अपनी चीज़ पर विज़े पा कर आएंगे Wednesday को अगर जा रहे हैं तो मर्कदी स्ट्रॉंग करना पड़ेगा आपको धनीय के पत्ते खाने हैं इससे cool and calm easily आपका काम हो जाएगा Thursday को अगर आप जा रहे हैं और कोई बहुत लंबा important काम है और लंबा रुकावा काम है तो सरसों की कुछ दाने मूँ में डाल कर जाएं पस इसको थूपना नहीं है मूँ में रखना है और देखिए काम कैसे बनता है Friday को अगर जाना है इस जरूरी काम पर तो curd खाकर खाएं आपका Venus strong होगा आपकी सिरफ नजर भर से काम हो जाएगा Saturday को अगर जाना है तो शनी देव खूब अर्चन देते हैं ऐसे में अद्रक और घी खाकर जाएं और देखिए काम कैसे बनता है आपका फेवरिट ड्राइफ रूट कौन सा है? मेरा फेवरिट ड्राइफ रूट तो बादाम है क्यों मुझे आलमन्स इतने पसंद है? क्योंकि उसमें फाइदे इतने हैं आप से बात करेंगे बादाम की और इससे पहले आपकी राशी की बात करनी जरूरी है मेश राशी के लोग नहाने के पानी में रोज पेटल डालें वीनस मास इखटा होगा आपकी हर मुश्किल आसान होगी लखी टाइम नाइट नाइन पियम फ्रिशब राशी के लोग माथे पर केसर का तिलक लगाएं केसर नहीं है हल्दी का लगा लीजे आपकी इंट्यूटिव चीजों से सिल्यूशन निकलेंगे लखी टाइम मौनिंग 11.50 एम मिट्वन राशी के लोग मिश्री और तुलसी खाकर काम पर जाएं आप ये कॉंबिनेशन जो खाएंगे इससे आपको काम में सक्सेस मिलेगी लखी टाइम आफ्टरनून 3.25 पी-म और करक राशी के लोग कैंसेरियन्स घर से जाने से पहले पहले सीधा पैर बहार निकाले बस आपका हर काम सीधा पड़ेगा लखी टाइम नाइट 8.50 पी-म आप सुबर जब मैं अपने घर से निकली आप से मिलने के लिए तो मेरे घर के बिलकुल सामने बड़ा सा नीम का पेड़ है पुझे दिमाग में आया कि क्यों ना आजा आप से नीम की बात की जाएं पर आपका मुँ अभी कड़वा नहीं करते पहले जब बादाम की बात करते हैं फिर नीम की बात करेंगे क्या आपको पता है कि रोज अगर आप 10 बादाम खाते हैं तो इससे आपका दिमाग तेज होता है क्यूं यह तो हमने सुनाई है वो इसलिए क्योंकि ऐलमेंज में वाइटमिन इ होता है जो skin में निखार लाता है almonds में fiber होता है जिससे आपका constipation दूर होता है digest होता है almonds के अंदर cholesterol को control रखने की ताकत होती है almond खाने से हडियों में ताकत मिलती है और दाँ थेल्दी रहते है तो बस दस बदाम की तो बात है रोज खा लिया कीजे आपके घर में कहा clock है कैसी clock है सुबह उत्ते ही घड़ी कहा होती है गरदन मोड के देखते हैं साइड में देखते हैं की mobile उठा कर देखते हैं इस सारी चीजें तेय करती है कि आपका वक्त कैसा चल रहा है आपकी घड़ी की बात करेंगे पर इस से पहले चलिए नीम के फायदे जानते हैं नीम से जुड़ी कुछ effective tips बताती हूं नीम के पत्ते पीस कर उसमें कोई भी तेल मिलाकर पेस्ट बनाएं और चोट पर लगाएं चोट जल्दी भर जाएगी नीम की जो कॉपल होती है उसका जूस अगर आप पीते हैं या बच्चों को जबरदस्ती पिला देते हैं तो स्तमक से कीड़े निकल जाते हैं नीम के पत्तों को पीस कर गेहूं के आटे के साथ पेस्ट बनाकर फोड़े फुंसी पर लगाते हैं तो वो जल्दी ठीक हो जाते हैं नीम के तेल से सिर में मालिश करने से लाइस मर जाते हैं नीम की छाल का काड़ा बनाकर पीने से डाइबिटीज में आराम मिलता है यही नहीं नीम के धेर सारे पत्ते तोड ले उसे सुखा ले आप अपने घर में चावल में डाल में, छोले में, राजमा में नीम के पत्ते डाल दीजे आपके यहाँ पर कभी डालों में, चावलों में कीडे नहीं लगेंगे अब मैं फिर से बात करने वाली हूँ आपके कल की आपकी राशी की, आपकी लाकी टिप की और उससे पहले घरी क्या कमाल करती है, यह जानते हैं आप घरी कैसी पहनते हैं स्क्वेर पहनते हैं ओवल पहनते हैं, रिक्टैंगलर पहनते हैं, किस शेप की पहनते हैं, क्या डिजाइन है उस पर यह बहुत सारी चीजें बताती है आपको बताती हूँ सबसे पहले clock के बारे में घड़ी को north, west, east direction में लगाएं जब आप घड़ी को north में लगाते हैं तो घड़ी मतलब समय देखना तो आपका समय किस तरह से चलता है? पैसे के लिए जब आप घड़ी को east में लगाते हैं तो आपका समय कैसे चलता है? better connections के लिए politics के लिए जब घड़ी को west में लगाते हैं तो समय कैसे चलता है property बनाने के लिए और जब घड़ी को south में लगाते हैं तो समय चलता है yes बनाने के लिए लेकिन सारी दिक्कत यह हो जाती है कि लोगों को पता नहीं होता कि घड़ी किस direction में किस element की लगाए जब आप north में घड़ी लगाते हैं तो metal की होनी चाहिए east में घड़ी लगाते हैं तो wooden होनी चाहिए south में wooden और west में metal तो north, northwest, north, metal की घड़ी east, south, east, south, लकडी की घड़ी यह तो हुई लगाने वाली घड़ी की बात इसी तरह से अगर आप अपनी drawing room में soft और musical घड़ी लगाते हैं तो family members के दिल और दिमाग शान्त रहते हैं ध्यान रहे साजबहों की चिक्चिक खतम करनी हैं तो यह काम कर लीजे और घड़ी जब slow time बताए तो काम और जब में तरक्की में रुकावटे आती हैं इमीजेटली घड़ी का time सही रखी पेंडिलम वाली घड़ी लगाने से काफी फाइदा होता है पेंडिलम से positive energy attract होती है घड़ी को घर में south दिवार पर ना टांगे अगर लकड़ी की ना हो वरना negative काम करेगी negative energy attract करेगी घड़ी को कभी भी main दोर के उपर ना लगाए इससे family members जो हैं वो मानसिक तनाब में रहेंगे लगेगा पस घर से बाहर निकलू घर से बाहर निकलू घड़ी को कभी भी तकी की नीचे नहीं रखे ऐसे भी समझदार लोग होते हैं जो घड़ी की नीचे घड़ी में अलाम लगाकर और तकी की नीचे रखकर सोते हैं इससे टिक टिक दिमाग और दिल पर बुरा प्रभाव डाल सकती है क्या आप बच्चों को सही डाइट दे रहे हैं? क्या आपके बच्चे हेल्दी हैं? अगर नहीं हैं तो मैं आपको बताऊंगी क्या खिलाएं हो नहीं पर इससे पहले आपकी राशी की बात करते हैं सिंग राशी के लोग किसी की बुराई ना करें आपकी नेगिटिविटी बढ़ने लगेगी वर्गोसका निया राशी के लोग जेब में लॉंग रखें और पेड वापस आते समय काम से किसी पेड की रूट में छोड़ दें आपका दिन बहुत अच्छा जाएगा लगी टाइम इवनिंग 7.20 पी एम लिब्रिंस तुला राशी के लोग शाम को घर में कपूर जलाएं इससे घर की चिक चिक खत्म होगी लगी टाइम मौनिंग 9.30 एम और विश्चिक राशी वाले लोग अदित्य हरिदे सोत्र का पात करें इससे आपके दुश्मन आपको सलाम करेंगे लगी टाइम मौनिंग 7.50 एम अपनी प्रोटेक्शन के लिए क्या आप कोई मंतर कर सकते हैं? क्यों नहीं? जरूर कर सकते हैं आपको बताऊंगी वो मंतर पर इससे पहले बच्चों को हेल्दी और सिक बनाते हैं बच्चों में अगर मैल नूट्रिशन हो जाएं तो बोडी को सही एनरजी नहीं मिलती इसके कारण बिमारियां भी हो जाती हैं खत्रा बना रहता हैं आज इसके बारे में जानेंगे और अपने बच्चों की टाइप पर ध्यान देंगे अगर बच्चे को अनीमिया है खून की कमी है तो बच्चे की ग्रोथ के लिए आईरन बहुत जरूरी है आईरन की कमी के कारण अनीमिया होने लगता है तो इसके लिए बच्चे को भूख नहीं लगती स्किन पीली पर जाती है डल पर जाती है कमजोर बॉडी लगती हैं, हातों पैर ठंडे रहते हैं ऐसी में बच्चों को आयोडीन की कमी से बचाने के लिए आप उन्हें होल ग्रेंज दें, हरी सबजियां दें दिन में दो बार दूद दें कई बार बच्चों के गले में थायरेट ग्लैंड में सूजन होने की कारण गॉटर हो सकता है ये बॉडी में आयोडीन की कमी से हो सकता है जो बच्चों की मेंटल ग्रोथ के लिए इफेक्ट करता है इसके लिए बच्चों में आयोडीन की कमी ना होने दें बच्चों को आयोडेन युक नमक दें बेग्ड आलू, दूद, आयोडाइस, सॉल्ट, बीन्स, आई, दही, केला ये सारी चीज़े बच्चों को खिलाएं अगर बच्चों के अंदर वाइटमिन डी की कमी होगी तो बच्चों की आखे कमजोर होंगी, पूख नहीं लगेगी, बाल चड़ेंगे ये बड़ों में भी है, बाइटमिन डी की कमी से हड़ियां, इम्यून सिस्टम वीक हो जाता है बाइटमिन डी की डाइट अड़ करें, इसके अलावा धूप, अर्ली मॉर्निंग की धूप बच्चों को दें बाइटमिन डी के लिए बच्चों को शिमला में इच खिलाएं चीज, दूद और धूप, याद रखेगा धूप, ये बहुत जरूरी है आज मेरे खजाने में कौन सी खास ब्यूटि टिप आप के लिए निकलेगी ये तो सप्राइज है, पर इससे पहले आप प्रोटेक्टिड रह सकें, आपको नजर ना लगे इसके लिए एक मंत्र जानिए मंत्र लिखिए प्रोटेक्शन का, ये कर ना पाएं तो फोल्ड करकर अपने हर पर्स में, अपनी पॉकेट में डाल दे जब भी किसी फंक्शन पे, इविंट पर जाना हो जरूर करें, नजर नहीं लगेगी मंत्र है ओम, हरीम, दंडीन हीन, महा, दंडीना, नमस्ते, ठह, ठह इस मंत्र का आपको जाप करना है, या नहीं तो लिख कर रग दिजे देखिए ये मंत्र आपका कैसे प्रोटेक्शन देता है, नहीं तो एक माला का जाप करिए और कमाल दिखिए आपकी राशी की बात करेंगे जल्दी से इससे पहले बालों को खुबसुरत करते हैं अगर आपका हेर लॉस हो रहा है तो जहां पर बाल नहीं है वहाँ पर भंगारा के पत्ते भंगारा के पत्तों का जूस आपको नरसरी से मिल जाएगा इसका जूस निकाल कर यहां अगर आप मसाज करते हैं जहां पर आपके टैचेज हैं बॉल टैचेज हैं तो कुछी दिनों में आपके ब्लैक बाल वहां से निकलने लगते हैं जिनके बाल तूटते हैं या दो मुए बाल हैं वो भी ये कर सकते हैं इसके अलावा त्रिफला के चूरन को भंगारा के जूस में तीन उबाले दे कर अच्छी तरह सुखा कर अगर पीस कर फिर रोज सुभा लगबग दो ग्राम के आसपस खाएं तो इससे बाल सफेद होना बंद हो जाते हैं इससे आँखों की राष्णी बढ़नी लगती है देखिए कितनी छोटी छोटी आम पाई जाने वाली चीजे आपकी बॉलनेस का और आपकी आँखों का ध्यान रख सकती हैं अज मैं आपको एक नहीं दो दो चीजे बताऊंगी एक मैं आपको simple protection बताऊंगी कि जब आपसे कोई चिड़ रहा हो तो क्या करने से perpetually आपका aura seal हो जाता है आपको बताऊंगी कि जब कुछ अच्छी बात हो रही हो तो क्या करना चाहिए और साथ मैं आपको बताऊंगी स्टैमरिंग की प्रॉब्लम से बचने के लिए क्या करें पर इससे पहले आपकी राशी की बात धनू राशी के लोग ब्लैक शूज, ब्लैक कपड़े अवाइड करें नहीं तो आप आलसी फिल करेंगे लकी टाइम, मौनिंग, 9.45 एम मकर राशी के लोग घुटनों पर पर्फ्यूम लगाएं ताकि आपकी लाइफ में ये जो स्ट्रगल चल रहा है ये खत्म हो जाकर घर में रख दीजे ऐसा करने पर आपको जल्दी ही good news मिलेगी लकी टाइम, आफ्टनों 12 पीम मीन राशी के लोग सीधे हाथ में घड़ी पहने मगर ये ध्यान रहे कि घड़ी अपने घर में किसी फीमेल के हाथ से बंदवाएं मदर, वाइफ, किसी के भी हाथ से तो देखिए आपका दिन कितना बढ़िया बीटा है लकी टाइम, नाइट, 9.20 पीम आउंगी negativity रोकने के लिए क्या करें positivity बढ़ाने के लिए क्या करें stammering को दूर करने के लिए क्या करें पर इससे पहले मुझसे बात कीजे मुझसे बात करने के लिए मेरी इमेल आईडी नोट करें familyguru at itvnetwork.com अपनी परेशानिया, दिक्कते, मुश्किल, सवाल सब कुछ मुझे आप भेज सकते हैं ये बात आपके और मेरे बीची रहेंगी विजे कुमार मुरादा बात से अपनी डॉटर के बारे में पूछना चाहते हैं उसकी एजुकेशन कैसे अच्छी हो पैर के नेल्स तूट फूट रहे हैं फंगल इंफेक्शन हैं और साथ में वेट कम नहीं हो रहा चलिए बात करते हैं विजे जी से विजे जी आपकी डॉटर से केतू में थोड़ी प्रब्लम आ रही हैं उसको बोलिए कि हर पून्नमा या संक्रांत पर मंदिर में या गुदवारे में गुदवारे में शान साथ की सेवा ले ले मंदिर में जंडा लगवा दे इसके अलावा आप एक काम और कर सकते हैं अपनी डॉटर को कहें कि वो अपने इधर आमलेट में यहाँ पर कॉपर का एक स्क्वेर पहन लेंगी रेड कलर के धागे में और साथ में राइट पैर की मिडल सिंगर में मतलब अंगूठे के साथ फली जोंगली है उसमें चांदी का एक छला पहन लेंगी यह प्राब्लम सॉल्ट हो जाएगी आज एक नहीं धेर सारी बाते करेंगे आज हम बात करेंगे आप अपने आपको कैसे प्रिट्रेक करें नेगिटिविटी को कैसे काटें पॉजिटिविटी कैसे बढ़ाएं धन कैसे अट्रेक करें और स्टैमरिंग की तुद्ट लाने की प्राब्लम हो तो क्या एक्सरसाइज करें सब बदाती हूँ सबसे पहले बात करते हैं नेगिटिविटी को रोकने की जब आपके सामने कोई ऐसा इनसान बैठा हो जो आपको पसंद नहीं करता या आपके बारे में अच्छा नहीं सोच रहा या आपको डीग्रेट कर रहा है आपकी इंसल्ट कर रहा है तो अपने आर्म्स को यूँ लॉप कर दीजे अपने पैरों को भी यूँ क्रोस कर दीजे आपका औरा सील हो जाएगा कुछ ताइम बात वो जो बोल रहा है उससे आपको फरक भी नहीं पड़ेगा और यहीं कहीं कोई अच्छी बात हो रही हो कोई ग्यान की बात हो ऐसी बात हो कि आपको लगे बस ही मुझे सीख लेना चाहिए यहाँ बच्चों के कोई लेक्चर्स हो जो उनको लगे की यह लेक्चर में मुझे बस याद हो जाए जो मैं मैंने बताया तो बच्चों को कहे कि अपने घुटनों के उपर ऐसे हाथ खोल कर बैठ कर जब भी हम कुछ सुनते हैं तो हमारा ब्रेइन जादर से जादर नॉलेज अबसौब करता है मैंने आपको बताया ब्रेइन को शट ऐसे करना है और खोलना ऐसे है इसी तरीके से स्टैमरिंग की प्रॉब्लम हो जिनको stammering की problem हो, उनको बोली एक pencil लीजे, tongue को ऐसे fold करना है, और यहाँ पर pencil रख देनी है, और पांच मिनट के लिए रखनी है, रोज दिन में तीम बार करना है, 40 days के अंदर अंदर आपकी tongue और speech clear हो जाएगी, अब पैसे की बात, घर में मालक्ष्मी के सामने, नौ बातियों वाला अगर आप दिया जलाते हैं, तो इससे आपके financial gains strong होते हैं, और टांबे का एक सिका, red color के कपड़े में, अगर आप बांध देते हैं, इसको घर में साउथीस में चुपका देते हैं, घर के main दौरवाजे पर लटका देते हैं इससे भी आपके उपर मालक्ष्मी की कृपा होती है, और अगर एक दिये में सरसों का तेल डालते हैं, उसमें एक long डालते हैं, हनुमान जी की आरती करते हैं, और इसके अलावा आप Wednesday को सवा किलो हरी साबुत मूंग की दाल रखें, दूसरे बरतन में सवा किलो डली वाला जमक रखें, फिर इन दोनों बरतनों को घर में कहीं ऐसी जगह छुपा दे, जहां कोई देखना सकें, कुछी दिनों में आपकी हाँ फानाइंशल गेंस होंगे, वक्त हो गया है मेरी जाने का, पर आप कहीं मत जाएं, सुनिए आपने कल क्या सनना है, कल मैं आपको रिलेश अच्छा खाएं, खाते समय अच्छे विचार रखें, मंतरों को चैंट करें, खाना अमरित बन जाएगा, वजन नहीं बढ़ेगा, यह वो चीज़े हैं जो मैं करती हूँ, वो ही आपको बताती हूँ, तो कल मिलते हैं, अपना खयाल रखें, बाई बाई, ठीक येर